गुरु रूपी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. सतगुरु माता जी की अपार कृपा हम सब पर हो रही है और इसी तरह हम सब पर ये अपार कृपा होती रहे, यही सतगुरु माता जी के चरणों में अरदास करते हैं और सतगुरु माता जी का शुक्राना भी करते हैं जिन्होंने हमें अपने चरणों से जोड़ के रखा हुआ है। सच्चे पातशाह, जिस तरह आप जी आनंद बरसा रहे हो, ये आनंद दे रहे हो, इसी तरह हमारा ब्रह्म ज्ञान पर विश्वास बना रहे और हमारी भक्ति सुंदर बनती रहे और हम मानवीय गुणों को धारण करते चले जाएं। जिस तरह कहते हैं संत समागम हरि कथा तुलसी दुर्लभ दोए, कहते हैं कि सुतदारा और लक्ष्मी पापी के भी होए। सुतदारा और लक्ष्मी तो पापियों के घर, चोरों के घर, जो डाके डालते इनके घर भी होती है। सुत भी, बेटा भी होता है, पत्नी भी होती है, लक्ष्मी भी होती है, लेकिन संतों महापुरुषों का संग नहीं होता। ये संतों संतों महापुरुषों का संग और ये सत्संग ये बड़े ही मुश्किल से मिलता है, जिसके बहुत ही अच्छे भाग्य होते हैं ये उसको मिलता है। इस तरह हमें समझाया गया है। और सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज ने एक अक्टूबर को जब जम्मू, उधमपुर और पठानकोट का क्षेत्रीय समागम, वर्चुअल जोनल समागम हुआ, तो उसमें भी हमें यही समझाया कि युगों युगों से संतों महापुरुषों का यही फरमान रहा है कि इस निरंकार प्रभु को जान लो, इसको जानकर अपनी असली पहचान कर लो। चाहे कोई भी धर्म ग्रंथ हो, हर धर्म ग्रंथ में परमात्मा की यही परिभाषा लिखी है कि यह परम पिता परमात्मा ही हमेशा रहने वाला सच है। यही सत्य है कि ये परम पिता परमात्मा हमेशा कायम दायम रहने वाली परम सत्ता है। हमने इसके साथ, इस परम सत्ता के साथ जुड़कर अपना लोक सुखी परलोक सुहेला करना है। कहते हैं कि इसका परम सत्ता का कोई अंत नहीं, कोई शुरुआत नहीं, कोई आदि नहीं। आज सच जुगाद सच है भी सच, नानक होसी भी सच। गुरबाणी में भी लिखा है कि यह पहले भी था, अब भी है और आगे भी रहेगा। ये सदा कायम दायम रहने वाला है। ये शस्त्र इसको काट नहीं सकता, अग्नि इसको जला नहीं सकती, हवा इसको उड़ा नहीं सकती, पानी इसको गला नहीं सकता।
अगर हम विज्ञान के आधार पर बात करें तो किसी चीज़ को छूकर देखते हैं तो या तो वह चीज़ ठोस होती है या तरल होती है, लेकिन हम अगर परमात्मा को देखें तो ऐसा नहीं है। परमात्मा एक ऐसी सच्चाई है जो कण कण में मौजूद है। परमात्मा की बनाई हुई यह माया भी हर जगह मौजूद है। जब हम माया को हटा देते हैं तो सिर्फ यह सच्चाई ही शेष रहती है। हमने अपनी रूह, अपनी आत्मा को इस निरंकार दातार के साथ मिलाना है और यह मिलन ब्रह्म ज्ञान के द्वारा ही हो सकता है। हम हमेशा एक दूसरे के लिए और पूरे संसार के लिए अपने मन में अच्छी भावनाएं रखें, अच्छी सोच रखें। हमें हर पल सिर्फ अपने बारे में नहीं सोचना है, हमें हर एक के लिए जीना है। अपने लिए भी जीना क्या कोई जीना कहलाता है? जीना उसी का जीना है जो काम औरों के आता है। और और कभी भी हम अपने मन में किसी के प्रति भी कोई छल कपट न रखें। हमारे मन में सिर्फ दूसरों को खुशी देने का भाव हो। हमने हर पल हर श्वास इस दातार निरंकार का सिमरन करते हुए इस निरंकार को मन में बसाकर जीवन जीना है। उठते बैठते चलते फिरते हमने हर पल इसी का एहसास करना है। उठत बैठत हर भजो साधु संग प्रीत, नानक दुर्मत छूट गई पार ब्रह्म बस जीत। कहते हैं जब ये ब्रह्म ज्ञान मन में बस जाता है, फिर उठते बैठते चलते फिरते फिर इसी का ही ध्यान रहता है, तो मन से सारी बुराइयां दूर हो जाती हैं। इसके साथ जुड़कर ही हम अपने जीवन में मुस्कुराहट और आनंद ला सकते हैं। हम जब अपने जीवन में आनंद लाते हैं तो हमने अपने मन में यह भी एहसास करना है कि हमने औरों के जीवन में भी आनंद भरना है। हमने पहल औरों को देनी है, पहले हम दूसरे की खुशी हमने देखनी है, फिर अपनी खुशी के बारे में सोचना है। हमने मुस्कुराहट देने का काम करना है, हमने दूसरों के आंसू पोंछने का काम करना है, हमने किसी का दिल नहीं दुखाना। जब भी किसी भी किसी को भी संसार के हर प्राणी इस सतगुरु निरंकार का ही रूप है, चाहे वो ब्रह्म ज्ञानी है या नहीं है, हमने हर किसी का दिल से आदर सत्कार करना करना है। निष्काम भाव से हमने उसकी हेल्प करनी है। ये नहीं सोचना कि अगर मुझे उससे कोई स्वार्थ होगा तभी मैं उसके साथ उसकी हेल्प करूँगा, नहीं।
हमने निष्काम भाव से हर एक में इस निरंकार का अंश देखते हुए उसकी सेवा करनी है और हमने इस तरह निष्काम भाव से उसके काम आना है। ब्रह्म ज्ञान प्राप्त करते ही हमारे मन में विश्वास आ जाता है कि यही सच्चाई है, इस निरंकार के अलावा और कुछ नहीं है। पूरे ब्रह्मांड में यही सब कुछ है। यही विश्वास जब ब्रह्म ज्ञान के साथ मिलता है तो भक्ति का सुंदर रूप बन जाता है। यह भक्ति कुछ विशेष पलों के लिए या कुछ घंटों के लिए नहीं, फिर तो हर पल हमारा एक एक रोम भक्ति ही करता है। फिर सोते जागते उठते बैठते भक्ति ही होती है। किसी से बात करें तो बात ना करें तो, या किसी के बारे में सोचें और निरंकार को उसमें शामिल कर लें। किसी से बात करें तब भी, बात ना करें तब भी, हम हर हर समय इस निरंकार को शामिल करें तो वही भक्ति है। फिर हर पल में वह जो किया हुआ कार्य है वह कार्य नहीं रह जाता, वह सेवा बन जाता है। हमने जहाँ सेवा सिमरन सत्संग करना है, वहीं समाज में जहाँ भी हम रहते हैं हर एक से बात करते हैं, चाहे वो लोग समाज के किसी भी वर्ग से हों, तो हमने अगर बात करने का अपना रवैया बदल लिया है और यह सोच लिया है कि अगर कोई मेरे जैसा होगा, मेरे स्टेटस वाला होगा तो ही हम उससे अच्छी तरह बात करेंगे, और अगर कोई समाज के ऐसे वर्ग से होगा जिससे हमारी जीवन शैली मेल नहीं खाती तो हम उसके साथ बात करने वाला अपना रवैया ही बदल लेंगे। अगर कोई हमसे बहुत ही बेहतर स्थिति में है तो हम उसकी हर बात में जी हजूरी करने लग जाएंगे। अपना अस्तित्व मिटाकर हम उसकी बुरी बात में भी हामी भरेंगे। अगर कोई आर्थिक रूप में हमसे मजबूत नहीं है तो हम यह देखकर कि वह हमारे स्टेटस वाला नहीं है तो उसके साथ हम बदतमीजी करने लग जाएंगे। उसके प्रति हमारे शब्दों में उचित आदर भाव नहीं होगा, लिहाज नहीं होगा। हमने हर किसी के साथ एक जैसे ही पेश आना है। हमने समदृष्टि से रहना है, हमने समदृष्टि से देखना है, सबको बराबर देखना है। इसलिए नहीं कि ऐसा करना अच्छा गुण है, बल्कि इसलिए ऐसा देखना है कि यह परमात्मा ही तो है जो हर एक में व्याप्त है। फिर यह बात इस पर निर्भर नहीं होती कि उनकी पृष्ठभूमि क्या है, वो कहाँ से आए हैं, किस तरह के लोग हैं वो नहीं। यहाँ हमें शेख फरीद जी ने भी कहा है, ਨਾ ਗਰੀਬ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਹੱਸਿਆ ਕਰ, ਨਾ ਬੁਰੀ ਨਜ਼ਰ ਨਾਲ ਤੱਕਿਆ ਕਰ। ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਐਬ ਤੂੰ ਲੱਭਦਾ ਏ ਫਰੀਦਾ, ਕਦੀ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਤੱਕਿਆ ਕਰ। हमने पहले अपने अंदर ही झांकना है। जब हम अच्छे हैं तो हमें हर कोई अच्छा नज़र आएगा, और अगर हमारी नज़र में ही भेदभाव है तो फिर हमें कोई भी एक समान नहीं देखेगा। हमें अपनी निगाह को समदृष्टि वाली निगाह बनानी है कि हर कोई एक है। जब हम हर एक में इस दातार को ही देखते हैं तो हमारे अंदर हर समय वो स्थिरता रहेगी जो हमें परेशान नहीं करेगी। चाहे किसी से बात करनी हो या कहीं जाना हो तो उन स्थितियों में हम कैसे आराम से अपने आप को एडजस्ट कर लेते हैं। हम हर एक को जान लेते हैं कि भले ही उनका स्वभाव हमसे काफ़ी अलग है, फिर भी वो हमारा ही रूप है। बिल्कुल उसी प्रकार जैसे हम अपने आप को आईने में देख रहे हैं, इस प्रकार पक्षपात करने वाला हमारा व्यवहार बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। फिर हम किसी को प्रभावित करने के लिए या उसको अपने से छोटा महसूस कराने के लिए ज़बरदस्ती अच्छा या बुरा व्यवहार नहीं करेंगे। फिर अगर खुद को प्यास लगी हो तो भी पानी का गिलास भरकर पहले हम दूसरे के आगे ही पानी करेंगे कि आपने पानी पीना है, पहले हम उसको पहल देंगे, उसको पूछेंगे कि आपने पानी पीना है, आपको प्यास लगी है तो पहले आप पानी पी लो, उसके बाद हम पानी पी लेंगे। और कहते हैं कि अगर मुझे इतनी ज़्यादा प्यास लगी है तो सामने वाले को भी तो लगी होगी, यह एहसास हमारे मन में होगा। फिर हम अपने आराम से पहले दूसरों के आराम के बारे में सोचेंगे। हमारी निगाह जब तक अपने स्वयं के ऊपर केंद्रित है, फोकस है कि हम अपने आप को ठीक रखें, तो पूरा संसार ही ठीक हो जाएगा, क्योंकि जैसी दृष्टि वैसी सृष्टि। अगर हम खुद अच्छे हैं तो हमें हर कोई अच्छा लगेगा। अगर हम अच्छी बातों के प्रति आकर्षित होते हैं तो खुद ही हमारे अंदर अच्छे गुण आते जाते हैं। वही अगर हमारा स्वभाव ऐसा बन जाए कि सिर्फ ऐसे ही लोगों को हम पसंद करें जो एक दूसरे का मजाक ही उड़ाए, जो एक दूसरे की निंदा ही करे और केवल इसी तरह की फिजूल की बातें करे, तो फिर हमारे मन में यही ही रहेगा कि उनको अगर कोई नई जानकारी मिलती है तो क्यों ना जाकर उन्हीं से पता किया जाए। तब इस बात में ही मज़ा आने लगता है। जब दूसरों की कमियों का पता लगता है तो उस चीज़ में ही हम आनंद लेने लग जाते हैं, उसी में ही हमारा आनंद लेने वाला स्वभाव बन जाता है।
हमें दातार ने यह चेतनता बख्शी है कि हमने जहाँ अपने आप को ठीक रखना है, वहीं अगर कोई आसपास ऐसा संग मिल रहा है जो गुरमत के अनुसार नहीं है, तो हमने अपनी खुशबू उस जगह भी बिखेरनी है। इस तरह हर एक को यह बात भी समझानी है कि अगर इस ब्रह्म ज्ञान को प्राप्त करके ब्रह्म ज्ञानी हो गए हैं, अगर यह अवस्था मिल गई है कि ब्रह्म ज्ञानी आप निरंकार, तो फिर हमने निरंकार जैसा ही पाक साफ अपने इस मन को भी रखना है। फिर छोटी या संकीर्ण सोच में हमने लिप्त नहीं होना, इसमें दिलचस्पी नहीं लेनी, बल्कि अपने आप को हर पल बचा बचा कर चलना है। ये जग काजल की कोठरी है, इससे साफ निकलना है, इससे बचकर साफ निकलना है। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने sampuran hardev vani में भी स्पष्ट करके कह दिया है कि यह जग काजल की कोठरी है, इससे बचकर साफ निकलना है। इससे बचकर साफ कैसे निकलेंगे? जब हम सतगुरु की निगाह से देखेंगे, सतगुरु के चरणों से जुड़ जाएंगे। जैसे कहते हैं, गुरसिख गुर दे ਕੰਨ ਨਾਲ ਸੁਣਦਾ, ਗੁਰ ਦੀ ਅੱਖ ਨਾਲ ਵੇਖੇ, ਗੁਰ ਦੇ ਕੰਨ ਨਾਲ ਸੁਣਦਾ ਏ, ਗੁਰਸਿੱਖ ज्ञान सरोवर ਵਿੱਚੋਂ ਹੀਰੇ मोती चुनदा ਏ। गुरु की आंख तो कभी भी किसी को ऐसा नहीं देखती, किसी के अवगुणों की तरफ नहीं देखती, गुरु के कान तो किसी की निंदा नहीं सुनते। तो फिर जो गुरसिख गुरु की आंख और कान से देखेगा तो उसकी निगाह भी ऐसी ही हो जाएगी, फिर वो किसी में भी कोई कमी नहीं देखेगा, बल्कि गुण ही गुण देखता चला जाएगा। फिर वो अपने जीवन में आगे बढ़ता चला जाएगा। इस तरह हमें यहाँ पर समझाया गया है। कहते हैं कि जब अपने आप को हर पल बचा बचा कर इंसान चलता है, गुरमुख महात्मा चलता है, तो यही भक्ति है। हर तरह का रंग जब होगा तो वो रंग तो चढ़ेगा, पर कैसे अपने आप को बचाना, और अगर कोई रंग चढ़े भी तो वो सिर्फ अच्छाई का रंग ही चढ़े, भक्ति का ही रंग चढ़े। जैसे कहते हैं, प्रभु चुनरी मेरी भक्ति के रंग में रंग देना, रंग देना, रंग देना, रंग देना। रंग मांगू ना लाल और पीला रे, रंग मांगू ना हरा और नीला रे, प्रभु चुनरी मेरी भक्ति के रंग में रंग देना। यहाँ पर यही कहा गया है कि सच्चे बादशाह अगर रंगना है तो मेरे ऊपर नाम का रंग चढ़ा देना। ये इतना पक्का रंग है संसार के रंग तो कच्चे हैं, है जगत का हर एक रंग कच्चा रे, बेरंगे का रंग है सच्चा रे। बेरंगे का रंग बड़ा सच्चा है, बड़ा पक्का है, ये कभी भी उतरने वाला नहीं है। लेकिन जो जगत के रंग है, लाल, काले, पीले, नीले, हरे, ये उतर जाते हैं, उतरने वाले हैं। ये रंग हमें नहीं चाहिए, हमें तो भक्ति वाला, नाम वाला, प्यार वाला रंग चाहिए। सच्चे पातशाह ये रंग हम पर चढ़ा देना। इस तरह गुरसिख सतगुरु के चरणों में अरदास करता है। कहते हैं कि हम अगर कोई चीज़ पेंट कर रहे हैं तो हमने अगर उस जगह सफ़ेद पेंट लगाया हुआ है और वह सूख गया है तो उसके बाद फिर हम उस पर कोई लाल रंग लगाएं या कोई अलग रंग लगाएं तो वह रंग बिल्कुल वैसा ही उस सफ़ेद कैनवास पर आ जाता है। फिर अगर हम उस पर काला पेंट लगा देते हैं और हमें लगता है कि यह बहुत गहरा रंग हो गया है तो अब इसको हल्का कैसे किया जाए, तो फिर कितने ही कोट किए जाएं या सफ़ेद पेंट की पूरी बोतल भी उस पर लगा दें तो वहाँ पेंट का कालापन ही नज़र आएगा। तो हमने हमेशा अपने आप को बचाना है, इस जग काजल की कोठरी से बचाना है। यह सिमरन की दात ऐसी है, इसे करते ही हमारा मन फिर से साफ और पाक पवित्र हो जाता है। लेकिन इसको उस तरह भी ना बनाएं कि जब हमें गलती का एहसास होगा तो ही बख्शवाना है, यह दातार तो बख्श ही देगा। और इस तरह हम गलतियां करते भी जाएं तो अंतिम उपाय तो सिमरन ही है, जिसे करके हम अपने आप को स्वच्छ करवा लेंगे। जब इस नीयत से गलती की जाती है कि गलती करना तर्क संगत है, तो फिर वो सिमरन भी मन से उस तरह नहीं होता, क्योंकि उसमें भी चालाकी आ गई। कहते हैं कि गलती अगर हमारे से अनजाने में हो जाती है तो ये बख्श भी देता है, ये बख्शनहारा है। पर हम जानबूझकर गलतियां ना करें कि ये तो बख्शनहारा है। हम गलतियों पर गलतियां जानबूझकर करते जाएं कि कोई बात नहीं, हम अब गलती कर लेते हैं, फिर हम गलती की माफ़ी ले लेंगे। तो नहीं, बख्श दे ता बख्श दे, वरना किसी दा जोर नहीं। हर गुनाह बख्शिश से लारे, हर दफ़ा कीता ना कर। ये मान सिंह मान जी ने अपनी ये लाइनें लिखी हैं कि बख्श दे ता बख्श दे, ये तो इसकी मर्जी है, और अगर ना बख्शे तो हमारा इसके ऊपर कोई जोर नहीं है। हम ये सोच कर ये गलतियां ना करें कि ये बख्शनहारा हमें बख्श देगा। इसलिए हम हर समय सतगुरु से यही अरदास करें कि सच्चे पातशाह हमसे जो भी हो, हम सेवा सिमरन सत्संग करें, हम निष्काम भाव से करते चले जाएं। कभी भी कोई मन में ऐसा भाव न रखें कि सच्चे पातशाह मेरा ये काम पूरा हो जाए तो मैं ये करूँगा, मैं सेवा करूँगा, सिमरन करूँगा, सत्संग करूँगा। नहीं, ये तो फिर सौदेबाजी हो जाती है, व्यापार हो जाता है। हम कोई भी चालाकी ना करें, चतुर चालाकी करके कदे रिझाया जा नहीं सकता, बेड़ी दे विच वट्टे पा के बन्ने लाया जा नहीं सकता। कहते हैं कि चतुर चालाकी करके हम इस परमपिता परमात्मा को नहीं रिझा सकते। यह अंतर्यामी घट घट वासी सबके दिलों की जानने वाला है। जिस तरह कहते हैं कि किश्ती में अगर हम ईंटें रोड़े रख दें और हम कहें कि ईंटें रोड़े रख कर हम भव से पार हो जाएंगे, इस नदी से पार हो जाएंगे, तो ऐसा होना संभव नहीं है। बेड़ी दे विच वट्टे पा के बन्ने लाया जा नहीं सकता। बन्ने मीन्स किनारे, किनारे पर वो किश्ती आ नहीं सकती। इसी तरह चतुर चालाकी करके इंसान सतगुरु निरंकार को खुश नहीं कर सकता। भोले भाव रीझे रघुराई, ये भोले भाले भक्तों पर ही खुश होता है। सिमरन एक पवित्रता है। हमने अपने आप को, अपने मन को इस पवित्र निरंकार दातार से जितना ज़्यादा हम जोड़ेंगे अपने मन को, उतनी ही हमारी वाणी भी पवित्र होगी, हमारे भाव भी पवित्र होंगे। दातार सच्चा पातशाह हर एक पर कृपा करे ताकि हर एक की भक्ति मजबूत होती चली जाए। साध संगत जी, ये विचार करते हुए दासी से कई प्रकार की भूलें हुई होंगी। दासी उन भूलों के लिए आप जी के चरणों से क्षमा प्रार्थी है। दासी सबके भले की कामना के लिए सिमरन करवाएगी। सभी ने मिलकर सिमरन में दासी का साथ देना है। तू ही निरंकार, मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार, मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार, मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार, मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राजमाता गुरु बचन अवतार की जय। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.